आगे बढ़ते हैं भोपाल से खबर, जहाँ अब Tiger Reserve से पेट्रोल डीजल के वाहन हटाए जाएँगे। नेशनल पार्क से भी डीजल पेट्रोल वाहन हटाए जाएँगे। टाइगर सफारी में इलेक्ट्रिक वाहनों का इस्तेमाल किया जाएगा। इसके साथ ही नियमित गश्त के लिए भी इलेक्ट्रिक वाहन ही इस्तेमाल किए जाएँगे। तो मध्य प्रदेश में छह Tiger Reserve और ग्यारह नेशनल पार्क है, जहाँ से पेट्रोल डीजल वाहन हटा दिए जाएँगे, इलेक्ट्रिक वाहनों का इस्तेमाल किया जाएगा। ज्यादा जानकारी लेंगे, सीधे रुख करते हैं संवाददाता आकर्ष शर्मा का, लाइव हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आकर्ष, क्या कुछ कारण है कि डीजल पेट्रोल के, के जो वाहन है वो हटाए जाएँगे और उनके स्थान पर इलेक्ट्रिक वाहनों का अब इस्तेमाल किया जाएगा?
जय 2019 में सीसीएनबी हैदराबाद की एक जांच कंपनी है, उसने बांधवगढ़ Tiger Reserve में रिसर्च की थी कि जो पेट्रोल डीजल के वाहन हैं उनसे क्या वन्यजीवों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ते हैं, नुकसानदायक प्रभाव पड़ते हैं। तो इसमें जांच रिपोर्ट में स्पष्ट हुआ था कि जो पेट्रोल डीजल के वाहन हैं उनमें ध्वनि प्रदूषण प्रदूषण वायु प्रदूषण तो होता ही है, साथ में वन्य जीवों पर भी इसका बुरा असर पड़ता है। इसके बाद से ही सरकार लगातार कोशिश कर रही है कि कोई दूसरा जो है इंतजाम यहाँ पर किया जाए और यही कारण है कि छः Tiger Reserve हैं मध्य प्रदेश में और ग्यारह नेशनल पार्क हैं। इनमें पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर कुछ जगहों पर जो है इलेक्ट्रिक वाहन पहले इस पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर शुरू किए जाएंगे। इसमें जांच की जाएगी इलेक्ट्रिक वाहनों की क्षमता की कि ये सफारी में उपयोग हो सकते हैं, नहीं हो सकते हैं। दूसरी तरफ सरकार की मंशा ये है कि जो सफारी करने वाले हैं, जो सफा समितियाँ हैं, उनसे प्रस्ताव मांगा है, कहीं ना कहीं उनको इससे रोजगार मिलेगा। ग्रामीण क्षेत्र में जो रहने वाले लोग हैं, इलेक्ट्रिक वाहन को लेकर सरकार ने खाका तैयार किया है कि उन लोगों को अनुदान भी दिया जाएगा, उसके साथ जो बैंक से कर्जा लेना है उसमें भी आसानी की जाएगी। तो सरकार की मंशा यही है कि जो पेट्रोल डीजल के वाहन हैं उनको यदि हम जो नेशनल पार्क हैं और Tiger Reserve से हटाएंगे तो वन्य जीवियों के लिए तो काफ़ी अच्छा रहेगा ही रहेगा और साथ में जो रोजगार है वो भी मध्य प्रदेश में बढ़ेगा। इसी उद्देश्य के साथ अभी समितियों से प्रस्ताव मांगा है वन विभाग ने और उसके बाद सरकार को प्रस्ताव पूरा खाका बनाकर भेजा जाएगा। लेकिन अभी हम देख सकते हैं कुछ पार्कों में और कुछ Tiger Reserve में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर पहले क्षमता की जांच की जाएगी इलेक्ट्रिक वाहनों की, क्योंकि उबड़ खाबड़ रास्ते में इलेक्ट्रिक वाहन कितने सक्सेसफुल हैं ये जानना है बहुत जरूरी है। और यही कारण है कि पहले प्रदेश सरकार ये फैसला लेने से पहले पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर ये पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर शुरू करेगी और उसके बाद अंतिम निर्णय जो है लिया जाएगा। जया।
बिल्कुल, अगर ये प्रयोग जो है वो सफल रहा कुछ पार्कों में तो उसके बाद आगे भी इस संबंध में निर्णय लिया जाएगा। धन्यवाद आपका आकर्ष जानकारी के लिए। तो ध्वनि और वायु प्रदूषण से वन्य प्राणियों के स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है और उसे देखते हुए ही राज्य सरकार अब सभी Tiger Reserve नेशनल पार्क से पेट्रोल डीजल वाहन हटाने जा रही है और इन वाहनों के स्थान पर इलेक्ट्रिक वाहनों का इस्तेमाल किया जाएगा।